साथियो जैहिन दिल्ली पुलिस के जो हमारे सिपाई हवलदार ठानेदार पिछले कोरोना काल में लगवक 30 पुलिस वालों की डैथ हुई और इस दोरान भी लगवक 25 के करीब पुलिस वाले हमारे कोरोना की भैट चड़ चुके हैं परंतु जिस तरह से दिल्ली सरकार का जो रविया दिल्ली पुलिस के प्रती है बहुत असंबंदेशील है हमारे सिपाई अभमित राणा जिनका मैं एक्जामपल दे रहा हूँ आपको लगवग एक साल पहले उनकी मौत हुई थी और कोविट से हुई थी उनके डॉकुमेंट इसी तरह जो और अधिकारी हैं हमारे साथिये जिनकी डेथ कोविट लेटिड है जो एक करोड रुपया कंपंसेशन उनको दिया जाना था आज तक कोई पैसा दिल्ली सरकार ने नहीं दिया हमें कोई इतराज निक डाक्टर अश्रफ जैसे संपन डाक्टर के घर जाकर आप उनको एक करोड रुपया दे कर आते हैं उनके हलचाल पूछते हैं क्या यह दिल्ली के और साथी क्या जाती आधार के नाम पर ही अपना पैसा कंपंसेशन ले पाएंगे आपसे क्या आपके स्टेंडिंग को और कहते हैं आपने देखा है पैरिटी नाम की कोई चीज है आप को सकता आपकी औलाद हैं को से आपका चरित्र और आपके कार करने की पणालि सब के सामने आ चुकी है रएक आदमी जानता है परम तो जिस तरह से आपने लोगों को भ्रहम में डाला है बहुत लंबे टाइम तक नहीं चल पाएगा यह काट की हाड़ी बारबान नहीं संगराम परिशद बनी थी और बिलकुल यंग आदमी CM बने थे आज उस पार्टी का नामों निशान नहीं है वो भी कहते थे पूरे हिंदुस्तान पर राज करेंगे बहुजन समाजबादी पार्टी जिसकी मुख्या बेन मायावती वो कहते थी मैं एक दिन प्रधान मंतरी की कुर्सी पर बैठूंगी उनका सपना साकार नहीं हो पाया मुलायम सिंग यादव वो भी सपना देखते थे मैं डिफेंस मिनिस्टर बन गया हूं बहुत थोड़ी दूरी पर हूं प्रधान मंतरी बनने से वो नहीं उनका सपने हो पाए पूरे आप राश्ट पिता नहीं ब कराई है अभी सेकिंड वेव के दौरान में वह किसी से छिपी नहीं हुई है आपकी कतनी और करनी में इतना फर्क है कि लोग जान चुके हैं आपको समझ सुकें अच्छी तरह से ठीक है बोले वाले गरीव आदमियों को आप बिजली पानी के फिरी के नाम पर भैका सकते हो पर हम लोग टेक्सपेयर भी इस दिली के अंदर रहते हैं मैं भी एक टेक्सपेयर हूँ जो आप ये खेरात नहीं बाट रहे हैं के करोड़ पर बाट रहे हैं ये हमारे पैसे मैंसे दे रहे हैं आपके बाप दादाओं की कमाई से आप नहीं पैसों को बाट रहे हैं एक द किस आधार पर हो रही है आपका आपने क्या एजन्डे से आप काम कर रहे हो आपको बताना पड़ेगा अधालतों को और नहीं बताओगे तो दिल्ली की जनता एक दिन आप से पूचेगी दिल्ली पुलिस का एक एक जवान जो आपके साथ पीएस तो रहते हैं वह आप से पूचेंगे सर हमारे लिए आप क्या कर रहे हम आपके लिए सुरक्षा देते हैं याद रखना जिस दिन ये सुरक्षा देने वाले आपके साथ नहीं होंगे आपको घर में किस चिठा अभी 31 माई को पूजा राणा जो उनकी पत्नी है हमारे कारियाले में आएंगी अपनी बात रखेंगी कि उनको किस तरह से आर्थिक मदद या किसी तरह की मदद की जुरत है आप की साधार पर कर रहे हैं डॉक्टर की मदद करना बहुत अच्छी बात है उन्हों वो लोग हमारी जान बचाते हैं केके अग्रवाल जी मरगे क्या आपने उनके लिए दो शब्द कहे क्या आप उनके घर पर गए आपने हदालतों में जवाब देना हुगा समाज के अंदर और अपने परिवार के अंदर भी जवाब देना पड़ेगा कि ऐसा आप क्यों करते रहे किसके लिए करते रहे थोड़ा समय है अब भी सोचने समझने का आप मैं गारंटी दे रहा हूँ आप बहुत छोटे सूबे के के सीम हो आप कभी सोचो कि आप पूरे हिंदुस्तान के कोई बहुत राष्ट पती या प्राइम मिनिस्टर लोगों के नहीं आपका सपना नहीं होगा क्योंकि आपने जो वाइदे किये थे कि मैं मेट्रों में सफर करूंगा मैं जनता से हर आदेश लूंगा मैं सरकारी बंग पुलिस के अधिकारियों से रिक्वेस्ट करेंगे हमें सांकेतिक एक अपनी बात रखने का शहीदी पार्क में शाम को चार से छहवई तक का मौका दिया जाए जिससे हमारे दिल्ली पुलिस के रिटायर साथी और पब्लिक के जो हमारे साथी जो हमारी विचार धरा से सहमत हैं वो अपनी बात को वहाँ पर आके रखेंगे और आपको आगा करेंगे और तमाम कोविट नेमों का पारण करेंगे हम वो किसान आंदोलन वाले नहीं हैं जो सरकार की बात को नहीं मानते जो जिस तरह से आप उनको सपोर्ट कर रहे हो आस तक उनको बिजली पानी मौया क चाहिए आपको और इसका हिसाब किताब जल्दी ही होगा आप इंतियार कीजिए 31 तारी को उनकी पतनी आप से सवाल पूचेंगी और 6 तारी को हम आप से सवाल पूचेंगे 6 जून को कि आप क्या कर रहे हैं उन फाइलों पर क्यों लिए बैठें पुलिस मुख्याले से फा तरह की छमता हैं वह इन फाइलों का डिम्टारा करें और जो भी हमारे कोविट से लेटी डैथ हुई है उन तमाम को कंपंसेशन दिया जाए यह जो खेरात बाटने का इनौन तरीका है इस पर रोक लगाए जाए और तुरंत रोक लगाए जाए जै हिंग जै भारत